आप देख रहे हैं JK news today. Udhampur Kathua constituency में 19 अप्रैल को यानी परसों पहले चरण में लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं। लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए कठुआ से district election officer Rakesh Manhas द्वारा गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कठुआ से पोलिंग पार्टी को पोलिंग स्टेशन के लिए रवाना किया गया है। ये पोलिंग पार्टीज ईवीएम यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और पोलिंग से संबंधित बाकी सब सामग्री लेकर जा रहे हैं। यहां हम आपको याद दिला दें कि उधमपुर कठुआ कॉन्स्टिट्यूएंसी कठुआ के छोटे से मैदानी इलाके को छोड़ ज़्यादातर पहाड़ी और दुर्गम क्षेत्र है। ये ज़रूरी है कि इन पहाड़ी और दूर दराज इलाकों में पोलिंग से संबंधित पूरी सामग्री समय पर पहुंच जाए। पोलिंग का पहला चरण 19 अप्रैल को सुबह 7 बजे शुरू हो जाएगा। चूंकि पोलिंग इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन या ईवीएम से हो रही है, तो कई बार देखने को मिला है कि ये ईवीएम्स में कुछ खराबी आ जाती है। इस सूरत में पोलिंग ना रुके, इसके लिए स्टैंड बाय मशीन का भी प्रावधान होता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़्यादातर पहाड़ी दुर्गम क्षेत्र में पोलिंग सामग्री पहुंचाना कितना बड़ा काम है, लेकिन ये सब बहुत सुचारू रूप से चल रहा है। ये क्यों ना हो, क्योंकि भारत एक बिगेस्ट डेमोक्रेसी है और इसे डेमोक्रेसी की मदर भी कहा जाता है। तो आपको एक बार फिर से बता दें कि 19 अप्रैल को उधमपुर कठुआ कॉन्स्टिट्यूएंसी में होने वाले लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए कठुआ से district election officer Rakesh Manhas द्वारा गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कठुआ से पोलिंग पार्टीज को पोलिंग स्टेशन के लिए रवाना किया गया है। तो ऐसी और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए JK news today. Cameraman Somdatt के साथ मैं सिमी बटियाल।